जय श्री राम मित्रों मित्रों 4 अगस्त 2023 से शुक्र ग्रह अस्त होने जा रहे हैं। शुक्र ग्रह धन, विलासिता, प्रेम, रोमांस देने वाले ग्रह है। शुक्र का अस्त होना बड़ा असर डालेगा। आज मैं आप सबको बताऊंगा कि शुक्र ग्रह का अस्त होना किन किन राशियों के लिए शुभ होगा और किन किन राशियों के लिए यह अच्छा नहीं होगा। मित्रों, अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर मानव जीवन से जुड़ी नई नई हेल्पफुल जानकारियाँ, टिप्स और हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सीधी चमत्कारी मंत्रों के वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सकें। मित्रों, वैदिक ज्योतिष के अनुसार हर ग्रह समय समय पर राशि परिवर्तन करता है, चाल में बदलाव करता है, साथ ही अस्त और उदय होता है। और जब यह बदलाव होता है तो ग्रह गोचर से लेकर ग्रह की स्थिति में आने वाले हर बदलाव का असर सभी राशि वाले लोगों पर पड़ता है। शुक्र ग्रह धन, विलासिता, भौतिक सुख, प्रेम, रोमांस और आकर्षण के कारक ग्रह है। जब भी शुक्र ग्रह गोचर करते हैं या अस्त होते हैं तो लोगों के जीवन के इन क्षेत्रों पर बड़ा असर होता है। मित्रों, आने वाले 4 अगस्त 2023 को शुक्र ग्रह अस्त होने वाले हैं। शुक्र ग्रह इस समय सूर्य की राशि सिंह में है और सिंह राशि में ही अस्त होंगे। शुक्र का सिंह राशि में अस्त होना सभी 12 राशियों पर शुभ और अशुभ असर डालेगा। वही तीन राशि वालों के लिए अस्त शुक्र बहुत लाभ देंगे। आइए जानते हैं कि वे कौन सी राशियां हैं जिन्हें लाभ प्राप्त होने वाला है, जिसमें पहली राशि है वृषभ राशि। शुक्र ग्रह का अस्त होना वृषभ राशि के जातकों को शुभ फल ही देगा। वृषभ राशि के स्वामी शुक्र है और वे उन्हें शुभ फल देंगे। ये जातक लग्जरी चीजों, कपड़ों, गहनों आदि की खरीदी कर सकते हैं। आपके जीवन में प्रेम बढ़ेगा, आपके व्यक्तित्व का आकर्षण बढ़ेगा, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, इनकम में बढ़ोतरी होगा, पैसों की तंगी समाप्त होगी। सिंगल जातकों के डबल होने का समय आ गया है, यानी जिनके शादी रुके हुए हैं, जिनके रिश्ते नहीं आ रहे हैं, उनके लिए यह शुभ समय आने वाला है। जो दूसरी राशि है वह राशि है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों को यह समय पद प्रतिष्ठा और मान सम्मान दिलाएगा। रुका हुआ धन मिलेगा, आपकी योजनाएं सफल होगी, आपको निवेश से लाभ होगा, रुके हुए काम पूरे होंगे। यदि आप खर्च पर नियंत्रण रख पाएं तो बड़ी बचत करने में सफल रहेंगे। लव लाइफ अच्छी रहेगी, पार्टनर से रिश्ता मजबूत होगा।
जो तीसरी राशि है वह कर्क राशि है। शुक्र ग्रह का अस्त होना कर्क राशि के जातकों को लाभ देगा। आपका आत्मविश्वास बढ़ा हुआ रहेगा, आपकी पर्सनैलिटी में निखार आएगा, लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे, आपकी योजनाएं सफल होगी, पार्टनरशिप में किए जा रहे काम पूरे होंगे, निवेश से लाभ होगा, आय बढ़ेगी, शादीशुदा लोगों के जीवन में खुशहाली और प्रेम बढ़ेगा। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर आपको यह जानकारी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करना। धन्यवाद।